Hello everyone, <clears throat> this is Professor MH और आज के इस वीडियो में we will discuss TYBAF Financial Management Semester 5 November 2022 में Question पूछा गया था 8 मार्क के लिए। Question number 2A, determination of sensitivity of project. तो 8 मार्क के लिए Question पूछा गया था। Question number 2A, sensitivity of the project को डिटरमाइन करना है। तो सबसे पहला हम लोग को Question समझना पड़ेगा कि निकालना क्या है। निकालना क्या है, तो निकालना हम लोग को ये है कि सेंसिटिविटी क्या है Project की। तो सबसे पहले Question देखते हैं, फिर उसको कैसे सॉल्व करना है और सेंसिटिविटी का मतलब क्या है वो हम लोग देखने वाले हैं। तो सबसे पहले Question दिया है, Question number 2A, X Limited is considering a project with the following cash flow. एक एक्स लिमिटेड ने एक Project लिया है जिसमें से ये फॉलोइंग कैश फ्लो आएगा। एक टेबल दिया है, ईयर है कि उसने एक परचेस किया है प्लांट को जिसमें पहला पैसा जाएगा 1,40,000। जीरो का मतलब होता है पहले इन्वेस्टमेंट होता है 1,40,000 का, फिर हर साल देखो फर्स्ट ईयर में 40,000 का रनिंग कॉस्ट, सेकेंड ईयर में 50,000 का रनिंग कॉस्ट, फिर उससे सेविंग कितना होगा, फर्स्ट ईयर में 1,20,000 का, दूसरे ईयर में कितना 1,40,000 का। आई बात समझ में? तो पहले अगर आपने परचेस किया कोई प्लांट, तो एक्स लिमिटेड ने जो परचेस किया है प्लांट 1,40,000 का, जो आपको स्टार्टिंग में करना है, फिर उसके बाद <coughs> उसके बाद आपका जो रनिंग कॉस्ट होगा एवरी ईयर, पहले साल में 40,000 होगा, दूसरे साल में 50,000, फिर सेविंग जो होगी इससे 1,20,000 की फर्स्ट ईयर में होगी और सेविंग होगी सेकेंड ईयर में 1,40,000 की। फिर देखो क्या दिया है Question में, the cost of capital is 8%, measure the sensitivity of the project to change in the level of running cost, saving and plant cost, which factor is the most sensitive. तो आपको बताना है कौन सा फैक्टर। तो तीन फैक्टर है यहाँ पे, एक परचेज ऑफ प्लांट है, एक रनिंग कॉस्ट है, एक सेविंग है। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा सेंसिटिव है। अब ये सेंसिटिव क्या होता है मैं बताता हूँ आपको, पहले Question पूरा पढ़ लेते हैं। फिर दिया है the present value of 1 rupee at 8% for the year 1 and year 2 are 0.9259, 0.8573। तो फर्स्ट ईयर में आपका जो एक रुपये का भाव है वो होगा 0.9259 और 0.8573। ठीक है, अब देखो इसको कैसे सॉल्व करना है। तो याद रखना ये जो चैप्टर है कैपिटल बजटिंग का, जिसके अंदर सेंसिटिविटी पूछा है, तो ये सेंसिटिविटी आप पर्सनल लाइफ को रिलेट करके भी कर सकते हो। तो मैं आपको बताता हूँ, जैसे आपने एक ऐड देखा होगा सेंसोडाइन करके आता है, जिसके अंदर वो एक कोल्ड वाटर पीता है तो उसके टीथ के अंदर सेंसिटिविटी होती है, मतलब झंझनाहट जैसे। तो सेम वे के अंदर आपको ये बताना है कि अगर आपने, जैसे दांतों की सेंसिटिविटी क्या है, कोल्ड वाटर और हॉट वाटर, जैसे ही आपने कोल्ड वाटर पिया तो आपको सेंसिटिविटी महसूस होगी। आ रही है बात समझ में? आपको झंझनाहट महसूस होगी। तो वैसे ही आपको चेक करना है कि आपने जो ये प्लांट को परचेस किया है उसके अंदर ये खर्चा आ रहा है और उसके अंदर ये खर्चा आ रहा है, तो किसकी वजह से ये Project के अंदर, ये इन्वेस्टमेंट के अंदर सबसे ज़्यादा चेंजेस है। तो जैसे ही ठंडा पानी पिया तो आपके दांतों में चेंजेस आए, आपको ज़्यादा झंझनाहट महसूस हुई। सेम वे में आपको ये फाइंड आउट करना है कि कौन से फैक्टर की वजह से Project में सबसे ज़्यादा चेंजेस होंगे। तो इसको निकालने के लिए क्या करना है, आपको कैपिटल बजटिंग का फॉर्मेट यूज़ करना है जो हम लोग पहले से करते आ रहे हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, आपका जो ये टेबल है वही हम लोग ने लिख लिया है। देखो यहाँ पे ईयर वन टू जो दिया रहेगा वो लिखना है, ज़ीरो वन टू, ठीक है। फिर इसके बाद क्या करना है, सबसे पहले हम लोग रनिंग कॉस्ट लिखेंगे, उसके बाद सेविंग। बोलेंगे सर परचेज प्लांट, वो हम लोग बाद में लिखते हैं, पहले ये दो, इसको बता देखते कैसे सॉल्व करना है। तो ये रनिंग कॉस्ट है, इनके अमाउंट देखो हम लोग ने लिख लिए चालीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख बीस, एक लाख चालीस। फिर आपको क्या लिखना है पता है, ये देखो यहाँ पे दिया है वन रुपी का एट परसेंट फैक्टर दिया है। तो जब भी ये फैक्टर रहेगा ना तो कुछ नहीं करना है, इसको प्रेजेंट वैल्यू करके लिखना है। प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर वन रुपी का जीरो ईयर में वन होगा, फिर zero nine two five nine, zero point eight five seven three. और फिर क्या करना है, इन दोनों को इन दोनों से मल्टीप्लाई करना है। तो इन दोनों को जब इन दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, present value of running cost. तो चालीस हज़ार into zero point nine two five nine, तो ये अमाउंट आएगा। फिर पचास हज़ार into zero point eight five seven three, तो ये अमाउंट आ जाएगा। तो इन सबको टोटल कर लेना है। टोटल करेंगे तो आएगा seventy nine thousand nine hundred and one. इसका मतलब होता है कि आप जो ये नब्बे हज़ार का टोटल, देखो ये इसका टोटल कितना होता है, नब्बे हज़ार। नब्बे हज़ार का जो आप दो साल में एक्सपेंस कर रहे हो, एक्चुअल में उसका प्रेजेंट वैल्यू सिर्फ एट्टी थाउजेंड है। मतलब आप दो साल तक नब्बे हज़ार स्पेंड करोगे, नब्बे हज़ार आपकी जेब से जाएगा, लेकिन उसका एक्चुअल जो मॉनेटरी वर्थ है वो सिर्फ seventy nine thousand nine hundred and one है। आई बात समझ में? सेम वे के अंदर वैसे सेविंग हुआ तो सेविंग आपको टोटल कितना हुआ, एक लाख साठ हज़ार का, सॉरी दो लाख साठ हज़ार का। अब इसको प्रेजेंट वैल्यू से मल्टीप्लाई किया तो कितना आएगा पता है, एक लाख बीस हज़ार into zero point nine two five nine, एक लाख चालीस हज़ार into zero point eight five seven three, ये अमाउंट आएंगे। इनको टोटल करेंगे तो आपको मिल जाएगा two lakh thirty one one thirty. आई बात समझ में? तो ये हो गया एक्चुअल। तो ये दोनों आपको मेन चाहिए, तो ये हम लोग ने लिख लिया। आई बात समझ में? तो रनिंग कॉस्ट आपका वैसे नाइन्टी थाउजेंड है, लेकिन एक्चुअल में आपको कितना गया, seventeen nine thousand nine hundred and one गया। सेम वे में आपका सेविंग जो हुआ दो लाख साठ हज़ार का, तो ले, लेकिन एक्चुअल में उसका प्रेजेंट वैल्यू कितना है, two lakh thirty one thousand है। ठीक है। फिर इसके बाद आपको क्या लिखना है, परचेज ऑफ प्लांट, जो हम लोग ने यहाँ पे देखो Question के अंदर लिखा था परचेज ऑफ प्लांट, तो फर्स्ट ईयर में ही था, ये सेवेंटी नहीं है, ये वन लाख फोर्टी है।
आई बात समझ में? यस और नो? तो ये तीन चीज़ आपको मिल गई, ठीक है, ये तीन चीज़ मिल गई। अब इन तीन चीज़ के बेस पे हम लोग क्या करेंगे, सेंसिटिविटी फाइंड आउट करेंगे। सेंसिटिविटी, अब देखो बहुत ध्यान से देखना, सेंसिटिविटी निकालो या ऐसा ही कोई मगजमारी का क्वेश्चन है जिसमें समझ में नहीं आए कि भाई निकालना क्या है, क्योंकि इसमें बताया नहीं कि निकालना क्या है। तो याद रखना सेंसिटिविटी निकालना है तो आपको एनपीवी निकालना है या आईआरआर निकालना है। एनपीवी मतलब नेट प्रेजेंट वैल्यू होता है। अब बोलेंगे सर ये कैसे पता चला, तो देखो ये प्रेजेंट वैल्यू है ना, तो प्रेजेंट वैल्यू का फैक्टर दिया, इसका मतलब एनपीवी निकालना ही निकालना है आपको। आई बात समझ में? तो अब एनपीवी कैसे निकलेगा, तो एनपीवी जो निकलता है वो इनफ्लो पे निकलता है। आपका जितना भी इनफ्लो रहेगा उसको आपको किससे मल्टीप्लाई करना है, फैक्टर से मल्टीप्लाई करना है। तो आपने इनफ्लो तो निकाल लिया ना, देखो ना ये आपका आउटफ्लो है, ये भी इनफ्लो है, ठीक है। चाहिए तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये क्या है, ये आपका आउटफ्लो है, ये आपका क्या है, इनफ्लो है, ये भी आपका क्या है, आउटफ्लो है। आउटफ्लो मतलब जा रहा है, पैसा जा रहा है ना, रनिंग कॉस्ट है तो खर्चा जा रहा है, सेविंग मतलब बच गया ना तो इनफ्लो हो गया, परचेज ऑफ प्लांट तो पैसा जा रहा है। तो जितने भी आउटफ्लो हैं इनफ्लो के अंदर से उतने आउटफ्लो हटा दो। तो देखो इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है present value of cash inflow और फिर present value of cash outflow. तो कैश आउटफ्लो, तो present value of cash inflow कितना है, तो इन दोनों को मर्ज करके लिखो। मर्ज करके मतलब दो लाख तीस हज़ार आपकी सेविंग हुई, लेकिन इसको कमाने के लिए सेवेंटी नाइन थाउजेंड आया कि नहीं आया, तो ये दोनों को माइनस करेंगे आप, two lakh thirty thousand thirty one, ये आपका present value of cash inflow और आउटफ्लो दो है यहाँ पे, तो इन दोनों का टोटल अगर आप करेंगे तो आपको मिलेगा, कितना मिलेगा, seventy nine nine zero one plus one lakh forty thousand, तो आपको मिलेगा दो लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ एक। आई बात समझ में? अब इन दोनों को क्या करना है, आपको माइनस कर देना है, तो आपको एनपीवी मिल जाएगा, ठीक है। आप इस तरीके से भी कर सकते हैं, या आप किस तरीके से करेंगे पता है, अगर आपको मैं पहले जो हमारे वीडियोस आ चुके हैं जिसमें हम लोग ने प्रेजेंट वैल्यू एनपीवी निकाला है, तो उसमें क्या होता था, आपको ये सेविंग का जो अमाउंट है ना वो लिख लेना है पहले, two lakh thirty one one hundred and thirty, फिर उसमें से आपको क्या माइनस करना है, सेवेंटी नाइन ज़ीरो वन। तो ये जब आप इसमें माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा one fifty one thousand, one lakh fifty one two two nine आएगा, बराबर है। और फिर दैट इज़ योर एक्चुअल में present value of cash inflow, ठीक है। देखो कितना आया, ग्यारह हज़ार टू टू नाइन आया ना। अब देखो इसको देखो कैसा उसी में आएगा। अब कितना है, ये present value of cash inflow है, आउटफ्लो कितना था, सिर्फ एक लाख चालीस हज़ार का, तो ये आपका परचेज है, तो इन्वेस्टमेंट को माइनस करो। तो अगर आपने One lakh forty thousand minus किया इसके अंदर से, तो देखो आया आया ग्यारह हज़ार टू टू नाइन, तो यही तो आ रहा है आपका आंसर। आ रही है बात समझ में? तो प्रेजेंट वैल्यू आपका कितना हो गया, ग्यारह हज़ार हो गया। यस और नो, समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, तो इस हिसाब से करेंगे। अब देखो ये आपका प्रेजेंट वैल्यू निकल गया। अब हम लोग इसकी सेंसिटिविटी निकालेंगे। तो सेंसिटिविटी निकालने के लिए क्या करना है, यहाँ पे हम लोग तीनों पार्ट लिख देंगे, sensitivity for plant, sensitivity for running cost, sensitivity for saving. आप पहले ये बताओ कमेंट करके कि ये आपको इतना पार्ट समझा कि नहीं समझा। ठीक है, सबसे पहले हम लोग ने ये देखा निकालना क्या है, तो निकालना कैसे समझ में आया, प्रेजेंट वैल्यू दिया है तो एनपीवी निकालना ही निकालना है, तो एनपीवी निकाल दिया। ठीक है, एनपीवी देखो मैंने दो तरीके से बताया, ऐसे भी निकाल सकते हैं ऐसे भी निकाल सकते हैं, लेकिन फॉर्मूला सेम रहेगा। जितना भी present value of cash inflow रहेगा उसमें से present value of cash outflow को माइनस करो, तो माइनस कर दिया। ठीक है, अब इसकी सेंसिटिविटी निकालेंगे। सेंसिटिविटी कैसे निकालेंगे, तीनों की, क्यों? क्योंकि तीन फैक्टर है, तो तीनों फैक्टर लिखेंगे तो जितना ये आंसर आया ना इसके बेसिस पे करेंगे। तो देखो पहला, यहाँ पे मैंने गलत कर दिया, ये है, पहले ये मैं लिख लेता हूँ फिर मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ग्यारह और ग्यारह, ठीक है, यहाँ पे आ गया आपका ग्यारह हज़ार, क्योंकि ये एट्टी नाइन थाउजेंड ये अमाउंट में थोड़ा मिस्टेक हो गया था। हाँ, तो अब देखो सेंसिटिविटी कैसे निकालना है। आपने परचेस किया प्लांट एक लाख चालीस हज़ार में, जिसकी वजह से हर साल आपको खर्चा होगा इतना और सेविंग होगी इतनी। ठीक है, ये सबको प्लस माइनस करने पे ये पता चला कि पूरे Project का जो आपको नेट प्रेजेंट वैल्यू है ग्यारह हज़ार टू टू नाइन आया। तो मतलब मैं ये बोल सकता हूँ ये जो ग्यारह हज़ार टू टू नाइन आया ये, ये तीनों का मिक्सचर है। अब इन्हीं तीनों के मिक्सचर के अंदर हम लोग ये ग्यारह हज़ार टू टू नाइन लिखेंगे। तो देखो फॉर्मूला क्या बनेगा सेंसिटिविटी का, जितना भी आपका नेट प्रेजेंट वैल्यू है तो कितना है ग्यारह हज़ार टू टू नाइन है, डिवाइड बाय सत्तर हज़ार। अब बोलेंगे सत्तर कहाँ से आया, सत्तर कहाँ से आया, तो सत्तर, सॉरी ये सत्तर नहीं है, वन लाख फोर्टी थाउजेंड है, प्लांट है ना, बराबर है, तो ये आपका वन लाख फोर्टी थाउजेंड होगा ये। तो ग्यारह हज़ार two two nine divide by one lakh forty thousand, तो वन लाख फोर्टी थाउजेंड आएगा तो कितना आएगा एट परसेंट। सेम वे में ये कितना ग्यारह हज़ार two two nine divide by ninety, ninety कैसे आया, तो रनिंग कॉस्ट दिया है यहाँ पे, तो रनिंग कॉस्ट कितना है नाइन्टी थाउजेंड है, तो नाइन्टी थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो आपको फॉर्मूला फॉर्मेट के हिसाब से बारह परसेंट आएगा। ठीक है, फिर दूसरा कितना है eleven two two nine divide by two lakh sixty, क्यों सेविंग का टू लाख सिक्सटी थाउजेंड है, तो इसका टोटल करेंगे तो आपको आंसर आएगा फोर परसेंट। ठीक है, अब इन तीनों में से जो परसेंटेज सबसे हाई होगा, कौन सा परसेंटेज हाई लग रहा है बताओ? बारह परसेंट। तो इसका मतलब हम लोग ये बोल सकते हैं कि ये तीनों चीज़ को जब हम लोग ने एनालाइज किया तो सबसे ज़्यादा जो परसेंटेज का सेंसिटिविटी आया, सबसे ज़्यादा जो झंझनाहट महसूस हुई वो रनिंग कॉस्ट से हुई, क्योंकि प्लांट कॉस्ट पे डाले, अब आपने एक लाख चालीस हज़ार डाले और ग्यारह हज़ार कमाया। एक, एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लो, एक लाख चालीस हज़ार डाला, ग्यारह हज़ार कमाया, तो आठ परसेंट। फिर आपने क्या किया, एक दो लाख थर्टी वन थाउजेंड का इनकम हुआ, तो उस बेसिस पे हम लोग को जो नेट इनकम हुआ है वो ग्यारह हज़ार की हुई। फिर हमारे जो रनिंग कॉस्ट हुआ वो अस्सी हज़ार हुआ, उसके अंदर कितना हुआ, ग्यारह हज़ार ट्वेंटी नाइन का आपका इनकम हुई। तो इसका मतलब सबसे ज़्यादा इस बेसिस पे कौन सी चीज़ चेंज हुई है उसको बोलते हैं सेंसिटिविटी। ठीक है, अगर आपको अभी भी नहीं समझा है तो मैं आपको फिर से एक एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूँ। आपका मेन आंसर कितना आया, ग्यारह हज़ार टू टू नाइन आया। अब ये ग्यारह हज़ार टू टू नाइन क्यों आया, इन तीनों को आपने एडजस्ट किया तब आया, बराबर है। अब यही अमाउंट, ये तीनों का मिक्सचर है कि नहीं है, बराबर है, ये जो ग्रीन में दिख रहा है। तो हम क्या करेंगे, ये वाले अमाउंट को डिवाइड करेंगे इनके ओरिजिनल अमाउंट से। तो रनिंग कॉस्ट का ओरिजिनल अमाउंट कितना है, नाइन्टी थाउजेंड है, तो नाइन्टी से डिवाइड कर दिया। सेविंग का कितना है, दो लाख साठ है, तो दो लाख साठ से डिवाइड कर दिया। फिर परचेज ऑफ प्लांट एक लाख चालीस है, तो उससे डिवाइड कर दिया और परसेंटेज निकाल दिया, तो ये परसेंटेज आया। आई बात समझ में? एक और एग्जाम्पल देता हूँ जिसमें आपको समझ में आ जाएगा। आपने एग्जाम दिया, कोई भी पेपर का एग्जाम दिया, जैसे TYBAF का है तो TYBAF का एग्जाम दे रहे हो, हंड्रेड मार्क का पेपर है, बराबर है। हंड्रेड मार्क का आपने तीन पेपर दिया, रनिंग कॉस्ट का पेपर दिया, सेविंग का दिया, परचेस प्लांट का, समझो ये सौ सौ है, दिया, और आपको मार्क्स कितने आए, ग्यारह हज़ार ट्वेंटी नाइन। तो बता सकते हो आपको परसेंटेज कितना आया? तो it is like a percentage कि आपने मार्क्स हंड्रेड हंड्रेड मार्क का पेपर दिया तो आपको मिला कितना, ग्यारह हज़ार मिला। आ रही बात समझ में, ग्यारह मार्क्स मिले, तो सेंसिटिविटी पता चलेगी ना कितना परसेंटेज आपका मार्क्स आया। तो सेम वे में जब एक लाख चालीस हज़ार का आपने पेपर दिया और आपको सिर्फ मार्क्स आए कितने, ग्यारह हज़ार टू टू नाइन आया, तो कितना परसेंट रिजल्ट है, एट परसेंट है। सेम वे में आपका जो सेविंग है, आपने दो लाख इकतीस हज़ार वन थर्टी का पेपर दिया जिसमें से आपको ग्यारह हज़ार ही मार्क्स मिले, तो कितना सेंसिटिविटी है, ब-, अ, चार परसेंट है। फिर आपने रनिंग कॉस्ट का सेवेंटी नाइन थाउजेंड दिया। अब इसमें ओरिजिनल लेने का, ये वाला नहीं लेने का, ये तो हम लोग ने प्रेजेंट वैल्यू निकाला, तो इसका ओरिजिनल है नाइन्टी थाउजेंड, तो नाइन्टी थाउजेंड का पेपर दिया, उसके अंदर से आपको सिर्फ ग्यारह हज़ार टू टू नाइन आया, तो उसका सेंसिटिविटी कितना है। बस ये परसेंटेज आपने निकाल लिया, तो ये आपका मार्क्स के हिसाब से भी आप देख सकते हो, जितने मार्क का पेपर दिया और कितना मार्क्स मिला, परसेंटेज निकालो, जो परसेंटेज हाईएस्ट होगा वो सेंसिटिविटी हो, सेंसिटिविटी होगा उसका। तो running cost is most sensitive, क्योंकि आपका रनिंग कॉस्ट कितना है, नब्बे हज़ार है, ठीक है, इसको मैं एक बार देख लेता हूँ। हाँ, नब्बे हज़ार है, नब्बे हज़ार में आपका कितना बारह परसेंट रिजल्ट आ रहा है और बाकी सब में आठ है, चार है, तो ये बहुत कम है। तो सबसे ज़्यादा सेंसिटिव, सबसे ज़्यादा झंझनाहट महसूस कहाँ हुई, रनिंग कॉस्ट में हुई। तो आपका जो आंसर होगा running cost is the most sensitive. समझ में आया? तो ये एट मार्क का है, थोड़ा दिमाग लगाना पड़ा, लेकिन मैंने ट्राई किया कि आपको ईजिली तौर से समझ में आ सके। तो आप इसको गो थ्रू करो, कुछ डाउट आएगा तो कमेंट करके बता सकते हैं। And please like and subscribe for more videos. Thank you.